हेलो इस्टुटेंट वेलकम टू ए अवन लाइन शावलूसन मैं हूँ असफाक तो स्वागत आप सभी को मेरे चैनल पे आज मैं आपको क्राश्टेंट का दो चर वाले रैकिक समीकरन का इंपोर्टेंट दो तीन कोशन में बताने वाला हूँ तो वीडियो को पूरा देखिए और जो लोग लैब में आये हुए हैं और जो लोग लैब के बाद देखने तो नीचे कमेंट बॉक्स दिया हुआ उसमें भी कमेंट कर सकते हैं तो देखिए सबसे पहले सवाल आपको क्या बोलता है कि दो संख्याओं का योगफल पचास है और यदि उनमें से एक संख्या की साथ वटा तीन गुनी हो तो संख्या बताइए यह कुर्शन आपको कलास टेंट के लिए हैं उनके लिए काफी एहम है और उनहीं का सेलिबस क सवाल है तो सवाल में बोला जारा कि दो संख्याओं का योगफल पचास है यदि उनमें से एक संख्या दूसरी संख्या की साथ वटा तीन गुनी हो तो इस संख्या बताइए तो आजिए इसको बनाते हैं तो यहाँ पर सालुसन कर लेते हैं सबसे पहले लिखेंगे माना की माना की पहली संख्या बराबर मान लेते एक से और फिर दूसरी संख्या दूसरी संख्या मान लेते क्या वाई हो गया अब यह मान लिए इसलिए अब यहाँ पर लिखेंगे परसने से अब परसने से में क्या बोल रहा है कि दो संख्याओं का योगफल क्या है पचास है तो अपका सम्मिकरन फर्स्ट बन गया दो संक्हा का योगफल पचास हो गया ठेक है फिर नेक्स्ट की equation क्या बोलता है next equation पर धियान देजे तत्था next बोलता है कि उनमें से एक संक्हा दूसरी संक्हा के साथ वटा तीन गुनी है तो हमको बराबर करना है तो बराबर करना है कि जिसे मतलब X से है और दूसरी संख्या के है Y है तो पहला संख्या है जो दूसरी संख्या की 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 इसमें लगा हुआ दूसरी संख्या हम लगा हुआ है तो यहां पर गौर करेंगे एक संख्या तो एक संख्या लिख लिए फिर बरावर देंगे दूसरी संख्या की तो दूसरी संख्या लिख लेंगे अब जहां की लगा हुआ तो की के मतलब क्या समझेंगे गुना समझेंगे यानि कि दूसरी संख्या की साथ बटा तीन गुनी है तो 3x हो जागा तो 3x حो जागा फिर हम और package करेंगे तो 7 कंग ये था लेते हैं 3 x से माइनस 7 y इक्वल टूब क्या हो गया जीरो या अब में करना इसको हल करना sorry का मान नहीं काला है तो यहां पर देखेंगे हम x plus y बरावर दिया हूँ है यह 3x minus 7y तो हमको या तो इसको जोड़ दीजी या तो घटा आएंगे अगर जोड़ेंगे कब जब एक plus एक minus वला रह गए तो जोड़ देंगे देखें यहां पर plus वला है यहां पर minus वला है तो इसको कोसेच करेंगे जोड़ देने के लिए लेकिन दोनों plus में होता तो घटा आते हैं ठीक है और घटा भी सकते हैं तो इसको बरावर करना पड़ा है किसी एक को या तो y को बरावर किजी या तो x को बरावर किजी यहां पर लिख रहेंगे हम क्या, आप पर बताता हम आपको. समी करंड की में समी करंड की जोडरेंगे। समी करंड की में फस्ट की से सकंड से क्या करआएंगे। समी करंड की सील odorेंगे। सेहं लिएक्स हो जाएगे, और साथ को 20 कर deleting तो 7 हो जाएगा, और 75 35 350 हो जागा ये तो हमारा वही रहेगा 3x-7y बरावर 0 देखें जोड़ रहें इसलिए निसान चेंज नहीं करेंगे जब घटाएंगे तो निसान चेंज नहीं करेंगे 7y 7y कर जागा 7 3 10x बरावर क्या होगा 350 यहां काट लेंगे 10 100 काटेंगे तो 35 कर जागा इसलिए तो एकसे बरावर कितना गया एकसे बरावर आगया 35 हमारा गया अब एकस कमान सभी कर फास्ट में रखने पर एकसे ब्लस वाई है एकस प्लस वाई बरावर क्या है पच्चास है, एक्स का मन कितना है था, 35, यहाँ पर रख लेते हैं, 35, प्लस y बराबर, 50, और फिर क्या करेंगे, 35 को उधर भेज़ेंगे, तो y बराबर, 50, 50, माइनस 35, तो कितना जागा, y बराबर आगे है, घटके, 5, 15, तो y बराबर कितना गे है, 15, इसलिए, यहाँ पर ल संख्या निकालने के लिए बरा प्रख 3 निकाले, तो संख्या जेए,renched पता चल गया, शिरू संख्या कितना हो, 35, बराबर, 25, जिए 15, I think आपको 2021 समझ में आ गए होगा है, तो fender साथ में दो दो संख्या आल है, दो संख्या है, और योगफल छी है तो संख्या निकालना है, तो पहले हम मान लेंगे संख्या है नए भी मान लेंगे चलेंगे यहां पिलिखेंगे पर चाहरए जड़ गर्वर स माय क्राइब यूद करते हैं नसी होगी तहांरा सम्मारा ढूल कर रहे तो आप इसको क्या करेंगी देखिये यह नहीं जोर डेंगे किया करेंगी इसको जोड़ देंगे उड़र करेंगे तो यह कट जागा अगर दोनों जोर जोड़ होता तो एक से मारा है शेकंड का है एक से पलस y बराबर छे है इदिनों कुछ दिए तिधनों कळ जाएंगा तो तो नों किया जागा दस दूभ पच्छे दस एक से बरावा के तना गया पाँच आ गया अब एकस का मान है एकस का मान समीकरन जिसमें भी रखेंगे, जिसमें भी रखेंगे, अंसर दोन आएगा, तो फर्स्ट में रखने पर, तो फर्स्ट में क्या हमारा है, फर्स्ट हमारा एक से माइनस y बराबर 4 है, यहाँ पर देखें, एक से हमारा कितना 5 है, 5 रख दीए, माइनस y बराबर 4, तो 5 उधर भेज़े सब्सक्राइब कर देना कि समझ लोग नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिए और बेल आइकन को दबा देजिए सबसे बड़ी बात है कि आपको इक्वेशन अगर बनाने के लिए आजाता है तो सबसे बड़ी बात है तो पहले हैं पर जाल करेंगे माना की पहली संखियां बराबर क्या मानेंगे एक से और फिर दूसरी संखियां बराबर वाई मान लेते हैं अब परसने से क्या बोलता है एक संखियां दूसरी संखियां के तीन गुणी हैं मान पहली संखियां जो हैं एक संखिय्वे निख सकते हैं और थिक्कत निखत59 X से बराबर इसको 3Y लिख सकते हैं सही सुधार के और इसको इधर equation बना लेंगे तो 3Y को पलस इधर करेंगे तो क्या होगा minus बराबर जिरू है यह हमारा क्या हो जागा पहला equation बन जागा पर दूसरा क्या बोलता है पर देखे बोलता है उनका योगफर कितना है 16 है यह जो दोनों संकिया यह बराबर 16 है यह हमारा समकर्म केतना हो इसकर होगए यहाँ देखे 3Y माइनस में यहाँ पर Y है और यहाँ एक X से यहाँ पर एक X से यहाँ तो सब से अच्छा क्या है आजसा काम करेंगे जो गुणा ना पढ़ारेक्ट कर जाए तो एक से एक से यहां भी है अजू यह बी है तो हम यह गड़ुदे हैं यह दुदे तो सभ्मीकरान को घटा देंगे तो यह दुने कर जागा तो इसका मतललत आप जोड भी देजागा तो हमको तीन से पहले गुना करना पड़ाएगा तब जोड़ सकते हैं यहां पर एक यहां भी है वन एक से यहां भी है तो हम क्या करेंगे घटा देंगे तो आप यहां पर लिख लिख लिखते हैं सभीकरण first minus second first minus second चयों से घाटाएगे तो first हमरा क्या है देखें egy से minus 3 y है बढ़ के बढ़ जरो यह है second क्या एक से plus y बढ़ करूब 16 अब क्या करने हमको घाटाना है घाटाने के मतलब निसान चेंज यह plus में क्या बन जागा minus यह पहलास हो गिया तीन वाई एक वाई चार वाई हो जाका दोनों माहिनस में निख लिए मिनस चार वाई और माहिनस सोलह यह तो मैनस मैनस कर जाता है 4 चौक 16 तो यहां पर लिखते हैं य बरबर कितना आ चार आगया आप य कमान किसी एक में डालते समी करन फर्स्ट ने जा सेकंड में डाली जो ज्यादा एजी लगे किसी में डालेंगे अंसर उसे माईगा कोई दिकत हैं इसे कि में रखने पर आप ट्राय कर सकते हैं सिकंड में रहें जाएंगे किसी में चाहीं सब्सक्राइब में अब एक से प्लस य पर इस सअग्या नेकल गया है दूसर किसी लिए एक से बराबर 12 और य तो य जा में गया अंतर गया तो आई हो आपको यह कोश्टन समझ में आगया होगा है तो समझ में आ गया है तो जल्दी से लाइक का बटन दियो लाइक कीजिए और बेल आकन दबाएए सब्सक्राइब करके और रोज सुबह साथ बज़े सुबह साथ वज़े यह कनफर्म है फिक्स है क्लास चलेगी और जो इस दिन में अगर लाइब क्लास होगी तो आपको